टॉस के समय प्लेइंग 11 के साथ इन टीमों को चार सब्स्टिट्यूट खिलाड़ी भी बताने होते हैं, जिनमें से एक सब्स्टिट्यूट खिलाड़ी को एज अ इंपैक्ट प्लेयर ये इस्तेमाल कर सकते हैं और इस प्लेयर का इस्तेमाल ये चौदहवें ओवर तक कर सकते हैं और इस प्लेयर का इस्तेमाल ये मैच के बीच में नहीं कर सकते। जब ओवर खत्म हो जाए या विकेट गिर जाए या फिर किसी खिलाड़ी के चोटिल होने पर ही इस प्लेयर का इस्तेमाल किया जा सकता है। और इस प्लेयर का इस्तेमाल ये उस समय पे भी उस प्लेयर के साथ सब्स्टिट्यूट भी कर सकते हैं जो प्लेयर पहले बल्लेबाजी कर चुका है या पहले गेंदबाजी कर चुका है। और यह Substitute Player पूरे के पूरे चार ओवर डाल सकता है और पूरी बल्लेबाजी कर सकता है। तो दोस्तों, ज्यादा देर ना करते हुए मैं आपको बताता हूं किस तरह से हम इन फैंटेसी लीग्स के अंदर किस तरह से हम अपना substitute player as a impact player कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ज्यादा देर ना करते हुए शुरुआत करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राघव त्रिपाठी और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल जिसका नाम है मेक In Hindi. आइए शुरुआत करते हैं और आपको स्टेप बाय स्टेप बताते हैं कि किस तरह से हम Substitute Player का इस्तेमाल कर सकते हैं।
Substitute Player और इम्पैक्ट प्लेयर का पूरा सिस्टम मैं आपको बताने वाला हूं, तो ध्यान से देखिएगा। मैं यहां पर हाउजेट ऐप के ऊपर आ जा आ गया हूं। आप Dream11 या माई इलेवन सर्कल जो भी ऐप इस्तेमाल करते हैं उसमें सेम ही सिस्टम होता है सब्स्टिट्यूट और इम्पैक्ट प्लेयर के लिए। तो यहाँ पर मैं हाउजेट में एक यहाँ पर टीम ज्वाइन करने वाला हूँ और आपको बताने वाला हूँ किस तरह से आप सब्स्टिट्यूट और इम्पैक्ट प्लेयर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन दिया गया है विकेट कीपर सेलेक्ट करने का, जैसे कि मैंने एक विकेट कीपर यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है। अब मैं बैट्समैन ऑप्शन पे जाता हूँ, जहाँ पर मैंने एक प्लेयर सेलेक्ट किया। उसके बाद मैंने यहाँ पर Substitute Player ट्रेविस हेड को ऐड कर लिया। ठीक है, मैंने तीन बैट्समैन यहाँ पर ऐड किए। उसके बाद मैंने दो ऑलराउंडर्स ले लिए। उसके बाद यहाँ पर बॉलिंग में मैंने खलील अहमद जो कि सब्स्टिट्यूट है, मैं इनको ऐड कर लेते हैं। अब मैंने यहाँ पर जो भी प्लेयर्स थे उनको ऐड कर लिया, जो भी सब्स्टिट्यूट थे मैंने उनको ऐड कर दिया। अब सब्स्टिट्यूट कैसे ऐड करने हैं, यहाँ पर आपके सामने प्लेयर के नीचे ही सब्स्टिट्यूट लिखा आएगा। जब लाइन आउट हो जाती है, यानी कि सारे प्लेयर जो भी खेलने वाले होते हैं उनके आगे ग्रीन आ जाता है, बाकी जो Substitute Player होते हैं उनके नीचे ऐसे ही ब्लू में लिखा आएगा आपका सब्स्टिट्यूट। तो आपने ऐड कर लिया सब्स्टिट्यूट को, उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक किया। यहाँ पर मैं आपको पॉइंट सिस्टम बताने वाला हूँ कि सब्स्टिट्यूट के कितने पॉइंट मिलते हैं। मान लीजिए कि Substitute Player आपने कैप्टन बनाया हुआ है, ठीक है, तो उसके बाद जैसे ही दूसरे प्लेयर्स होते हैं, जैसे दूसरे प्लेयर्स खेलते हैं और कैप्टन आपने उस, उसको बनाया होता है तो वो हंड्रेड रन मार देता है। तो आपको जो भी पॉइंट्स सेम जैसे पहले किसी भी प्लेयर नॉर्मल प्लेयर के मिलते हैं वैसे ही आपको सब्स्टिट्यूट के भी मिलेंगे। ऐसा नहीं कि सब्स्टिट्यूट के कम पॉइंट मिलेंगे या सब्स्टिट्यूट के ज़्यादा पॉइंट मिलेंगे। जितने पॉइंट एक नॉर्मल प्लेयर के मिलते हैं उतने ही पॉइंट आपको यहाँ मिलने वाले हैं। अगर आप वाइस कैप्टन में लाते हैं तो वाइस कैप्टन के उतने ही पॉइंट मिलेंगे जितने पॉइंट्स वाइस कैप्टन किसी और को बनाएंगे, सब्स्टिट्यूट के अलावा किसी और को बनाएंगे उसको मिलने वाले हैं। तो इस तरह से आप Substitute Player ऐड कर सकते हैं। मान लीजिए कि आपने जिस प्लेयर को, जिसकी जगह, मान लीजिए कि कोई प्लेयर यहाँ पर बीच में खेल रहा है, उसके, उसको हटा के Substitute Player लाया गया है। जैसे मान लीजिए कि पैट कमिंस ने दो विकेट ले चुका है पैट कमिंस और आपको अच्छे पॉइंट दे चुका है, तो उसको सब्सटीट्यूट करके इन्होंने यहाँ पर किसी और प्लेयर को खिला लिया यहाँ पर, ठीक है, किसी बॉलर को खिला लिया, मान लीजिए कि खल-, खलील अहमद को खिला लिया, वो कि सब्सटीट्यूट है, पैट कमिंस को हटा के यहाँ पर खलील अहमद को खिला लिया। तो इसमें क्या होगा कि पैट कमिंस के जो पॉइंट्स हैं वो तो आपको मिलने ही है, क्योंकि आपने प-, पैट कम-, कमिंस को लिया हुआ है, तो वो खेलने के बाद उसके पॉइंट्स आपको जो मिलने थे वो मिल चुके हैं। और खलील अहमद भी अगर खेलेगा तो भी आपको पॉइंट्स मिलने वाले हैं, यानी कि दोनों पॉइंट्स आपके काउंट होंगे आपकी जो भी, आ, यहाँ पर लीग है, यानी कि जो भी आप गेम खेलने वाले हैं उसके अंदर दोनों के पॉइंट्स काउंट होने वाले हैं और सेम पॉइंट्स काउंट होते हैं। ऐसा नहीं है कि किसी के कम पॉइंट है किसी के ज़्यादा पॉइंट्स काउंट होने वाले हैं। तो इस तरह से आपने किसी को भी आप Substitute Player को या फिर आप किसी भी प्लेयर को वाइस कैप्टन कैप्टन कर सकते हैं। बस एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि Substitute Player आपको कहीं ना कहीं श्योर होना चाहिए कि वो प्लेयर खेलेगा ही। ऐसा भी होता है कि उस Substitute Player का उस गेम के अंदर इस्तेमाल ही ना किया जाए, तो ये चीज़ आपको देखनी पड़ेगी कि वो Substitute Player यानी कि एज इम्पैक्ट प्लेयर वो खेलेगा या नहीं खेलेगा। उसके लिए ये आपकी किस्मत है या फिर आप किस तरह से उसकी कैलकुलेशन लगाते हैं उस हिसाब से आपको उसकी जानकारी हो सकती है। उसके बाद आपने सेव टीम पर क्लिक कर देना है और आपकी टीम यहाँ पर बन चुकी है। उसके बाद आपने कॉन्टैक्ट्स को ज्वाइन कर लेना है और आपका कॉन्टैक्ट्स ज्वाइन हो जाएगा। उसके बाद जो भी पॉइंट्स आपको मिलेंगे वो आपको देखने को मिलेंगे। तो इस तरह से गाइस आप बहुत ही आसानी से यहाँ पर अपनी टीम के अंदर Substitute Player Add कर सकते हैं और उनके सारे के सारे पॉइंट्स आपकी जो भी लीग है उसके अंदर आपको मिलेंगे।
आशा करते हैं दोस्तों आपको Substitute Player के बारे में जानकारी मिल गई होगी और Substitute Player को कैसे हम एज अ इंपैक्ट प्लेयर इस्तेमाल कर सकते हैं, कैसे इसको अपनी फैंटेसी गेम्स के अंदर यूज कर सकते हैं, सारी जानकारी मिल गई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसी तरह की वीडियोस के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।